जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session Program YouTube में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज Topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है। इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे, वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session Program में यहाँ देख सकते हैं। Question Session Program के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। Then आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि हमेशा एक हमेशा एक जो है आपका शुभ विचार होता है, एक अनमोल वचन होता है, तो आइए लेखक क्या बोलता है पहले उसे देख लें, then उसके बाद हम बढ़ेंगे आगे सब्जेक्ट की तरफ। तो यहाँ देख सकते हैं आप कि लेखक कहता है अगर आप सही हो तो कुछ साबित करने की कोशिश मत करो, बने रहो मतलब बस सही बने रहो, गवाही वक्त खुद ब खुद देगा। मतलब कि अगर इसे और हमारा उद्देश्य रहेगा सिर्फ और सिर्फ याद रखिएगा हाँ प्यारे साथियों के जो है आपका प्रतियोगी परीक्षाओं से रिलेट करके ही सारी तथ्यों को, सारी चीज़ों को हम कनेक्ट करते हैं। तो अन अदर देन थिंग्स मतलब किसी भी प्रकार की अन्यथा चीज़ों को दिमाग में ला के इस विषय के बारे पे नहीं जाना है। हमारा उद्देश्य है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, तो उसी उद्देश्य से बने रहना है। मैं जानता हूँ छात्र जीवन में बहुत सारी अवहेलनाएं उत्पन्न होती है, जिसके वजह से कहीं ना कहीं हमारी निरंतरता जो है कमज़ोर होती है या निरंतरता टूटती है। तो उसको ही उद्देश्य में रखते हुए जो है इस थॉट को लेना है, अदरवाइज किसी चीज़ को नहीं लेना है, ठीक है। बहुत सारे विचारधाराएं उत्पन्न होती है हमारे आसपास सामाजिक क्षेत्र में, तो हमारा मुख्य उद्देश्य होना चाहिए हमारा प्रतियोगी परीक्षाओं का लक्ष्य। तो उसके अनुसार क्या है कि हमारे हमें हमेशा जो है अपने आप को साबित करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। हमें जो है सिर्फ और सिर्फ इतना मालूम होना चाहिए कि हमारी निरंतरता बराबर है और एक दिन हमारे लक्ष्य की प्राप्ति ज़रूर होगी। आशा करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आप लोग को समझ में आई होगी। और ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए प्रारंभ करते हैं हमारा विषय, जो कि भारत का इतिहास चल रहा है। एंशिएंट पोर्शन हम कवर कर रहे हैं, प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं, जिसमें वर्धन वंश के बारे में चर्चा करेंगे। वर्धन वंश सुनते साथ कई लोग को अवहेलना अवहेलनाएं उत्पन्न होगी कि सर इसे पुष्यभूति वंश भी कहा जाता है। तो बिल्कुल हाँ, पुष्यभूति वर्धन ने इसकी स्थापना की थी। कहाँ? हरियाणा वाले क्षेत्र, थानेश्वर वाले क्षेत्र में जो है आपका इसकी स्थापना की थी, तो इसे पुष्यभूति वंश भी कहा जाता है। लेकिन इसमें एक शासक आए, एक प्रशासक आए, एक बहुत अच्छे प्रतिनिधित्व करता आए, जिसका नाम था हर्षवर्धन। हर्षवर्धन की वजह से जो है इसका व्यापकता जो है, इसका जो है वर्धन वंश जो है बहुत ही आपका प्रख्यात हुआ, बहुत ही प्रसिद्ध हुआ, ठीक है। जिसमें आपका याद रखना है कि अगर देखें, एक छोटे से मैपिंग करके समझ लेते हैं, ठीक है। देखो आइए मैप में पहले क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद जो है हम आगे बढ़ेंगे। अभी तक के हमारी जितनी भी जद्दोजहद चल रही है वो कहाँ चल रही है? भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र, मतलब कि उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड वाले क्षेत्र, झारखंड वाला क्षेत्र बोलता हूँ आपका, उत्तर प्रदेश बिहार वाले क्षेत्र में ही अधिकतर जितनी भी अवहेलनाएं चल रही है। और देखा भी जाए तो वर्तमान स्थिति में भी अगर राजनैतिक दृष्टिकोण से देखें, राजनीति में मैं नहीं जा रहा हूँ लेकिन बता रहा हूँ, राजनीतिक दृष्टिकोण से भी देखें तो उत्तर प्रदेश और बिहार वाले क्षेत्र ही आज भी जो है प्रशासनिक रूप से अगर राजनीतिक दृष्टिकोण से देखें तो हमारा संकेंद्रण बना रहता है, ठीक है। सबकी निगाह कहाँ रहती है? उत्तर प्रदेश चुनाव, उत्तर प्रदेश चुनाव, इधर चुनाव, उधर चुनाव, है ना, वैसे सब जगह रहती है। लेकिन याद रखना है कि वो प्रभावशाली इसलिए रहा है क्योंकि गंगा जमुना क्षेत्र से आपका गंगा नदी दोआब क्षेत्र का क्षेत्र रहा है और वहाँ की व्यापकता और वहाँ का मतलब आपका कहा जाए कि आर्थिक दृष्टिकोण से भी देखें तो अभी उतने ज़्यादा सक्षम नहीं है, लेकिन जहाँ पानी मिलेगा वहाँ लोग जो है अपना जीवन यापन करेंगे और वहाँ से बहुत सारी चीज़ें जो है उत्पन्न होती है सामने। कृषि के क्षेत्र में बहुत ही आपका प्रसिद्ध रहता है वो क्षेत्र, तो इसीलिए जो है उस और आपका मिनरल वगैरह के लिए भी प्रसिद्ध है। अगर देखा जाए दक्षिण उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र को अगर देखें तो आपका इसीलिए उस तरफ हमेशा क्या चलती रही है, आपकी जद्दोजहद चलती रही है। तो आइए हमारे विषय की ओर बढ़ते हैं। तो विषय अगर देखें यहाँ तो ऐसे भारत का एक नक्शा बना लेते हैं, क्षमा चाहूंगा थोड़ा, यहाँ कुछ इस प्रकार से भारत का नक्शा है। अब इसमें देखते हैं <clears throat> कि अभी तक के जो धारावाहिक हमारा चला, मतलब हमारा सेशन जितना भी चला, उसमें हमने देखा कि मगध साम्राज्य से, दरअसल बात ऐसी है कि ऋग्वैदिक इरा से भी देखें तो ऋग्वैदिक काल जो है संपन्न हुआ किस तरफ, ऋग्वेद की रचना हुई आपका सप्त सैंधव प्रदेश, मतलब कि जम्मू एंड कश्मीर वाले क्षेत्र में। लेकिन उसके बाद उत्तर वैदिक काल के क्षेत्र में जो यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद की रचना किस तरफ हुई आपका, आपका उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र में, है ना। तो कि आपका गौतम राहुगण जो है इस तरफ आर्यीकरण करने के लिए आगे बढ़ गए और आगे बढ़ गए तो आपका क्षेत्र, तो ये ऋग्वैदिक काल से जो है हमेशा हॉट स्पॉट रहा है और आप वर्तमान स्थिति तक के जो है आपका हॉट स्पॉट रहा है। तो <clears throat> इसमें अगर देखें तो मैं क्या कह रहा था कि मगध साम्राज्य जब हम पढ़ रहे थे तो मगध साम्राज्य में हमने देखा कि आपका हमेशा लड़ाई किसके लिए हुई, आपका मगध वाले क्षेत्र के लिए। उसमें हर्यक वंश आए, शिशुनाग वंश आए, नंद वंश आए, फिर आपका मौर्य मौर्य प्रशासन हुआ, अशोक आया, अशोक ने भी साम्राज्य विस्तार बहुत अच्छी तरीके से किया। उसके बाद ब्राह्मण वंश का उदय हुआ, जिसमें देखे हमने शुंग वंश, कण्व वंश, सातवाहन वंश, अन्य बहुत सारे वंश को देखा। उसके पश्चात अभी भी देख रहे हैं कि गुप्त काल आए, सातवाहन के पास सामंत आए, सॉरी सात सातवाहन आए, सातवाहन के पश्चात उनके सामंत गुप्त लोग जो है मतलब आपका आगे बढ़े, गुप्त वंश के बारे में चर्चा की हमने। देन उसके बाद अब देखते हैं कि गुप्त वंश का जो है प्रभुत्व धीरे धीरे कम होने लग गया और गुप्त वंश के ही सामंत थे आपके कौन, वर्धन वंश। और वर्धन वंश जो वाले जो लोग जो थे गुप्त वंश के सामंत थे, लेकिन उन लोग का संकेंद्रण था हरियाणा वाले क्षेत्र में। इसे थोड़ा सा मैं इस प्रकार से जो है आपका, ओहो पूरा मिट गया, कोई बात नहीं, फिर से बना लेते हैं भाई, चलो ठीक है, कुछ इस प्रकार से देख लेते हैं। तो आपका ये हरियाणा वाला क्षेत्र, थानेश्वर वाला क्षेत्र जो था, यहाँ इस एक राजवंश का उदय हुआ जिसके संस्थापक थे पुष्यभूति वर्धन। पुष्यभूति वर्धन के पुत्र हुए प्रभाकर वर्धन, और प्रभाकर वर्धन के तीन पुत्र हुए, तीन पुत्र मतलब दो पुत्र हुए और एक पुत्री हुई। तो उसमें से थे आपके एक <clears throat> हर्षवर्धन। हर्षवर्धन ने आपका कन्नौज वाले क्षेत्र को जीता। कन्नौज वाले क्षेत्र को जीतने का कारण भी बताता हूँ। इस तरफ का क्षेत्र को जीता और उसके साथ साथ बंगाल वाला क्षेत्र, मालवा वाला क्षेत्र और आपका <clears throat> इधर उत्तर भारत के ईस्ट वाले, मतलब आपका राजस्थान वाले क्षेत्र को भी उसने विजित किया और उत्तर भारत में वर्धन वंश के समय में जो है आपका बहुत अच्छी तरह से प्रशासन किया, सिर्फ हर्षवर्धन ने। उसके पश्चात जो है छोटे छोटे राजवंशों में जो है भारत टूट गया। फिर त्रिपक्षीय संघर्ष के बारे में चर्चा करेंगे तो याद रखना है कि जो प्रभाकर वर्धन थे, प्रभाकर वर्धन के तीन संतानें हुई। कौन कौन? पहले थे राजवर्धन, राजवर्धन के भाई थे हर्षवर्धन, और हर्षवर्धन और राजवर्धन की बहन थी आपकी राजश्री। राजश्री सुन के कहीं अदरवाइज नहीं सुनना है ना, आजकल एडवर्टाइजमेंट बहुत आ रहा है, देखने मत भिड़ जाना भाई, ठीक है। तो राजश्री और जो है राजश्री का विवाह जो है वो इस वाले क्षेत्र में आपका था कन्नौज। कन्नौज वाले क्षेत्र में हुआ आपके राजश्री का विवाह। कहाँ से? आपका थानेश्वर वाले क्षेत्र से हुआ विवाह उनका कन्नौज में मौखरी राजा गिरिवर्मन के साथ, गिरिवर्मा के साथ, मौखरी राजा गिरिवर्मा के साथ। और जब उनका विवाह मौखरी राजा गिरिवर्मा के साथ हुआ, एकदम याद करते हुए चलना है और मैपिंग करके खुद बनाना है, ठीक है। लिख के दे दूंगा, स्क्रीनशॉट के याद करने बैठ जाओगे, खुद से बनाना है इसे, ठीक है। और जितना प्रैक्टिस करोगे उतने अच्छे तरीके से जो है क्विक रिवीजन फॉर्मेट में चल रहा है वो अच्छी तरह से आप लोग को समझ में आते जाएगा। तो याद रखना है कि मौखरी वंश के राजा गिरिवर्मा के साथ उनका विवाह हुआ, लेकिन मालवा क्षेत्र में एक श्रीगुप्त नाम का मालवा वाला क्षेत्र जो इसके नीचे में दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ थे आपके देवगुप्त नाम के एक राजा जिनका जो है आपका प्रशासन चल रहा था। और गृहवर्मन जो आपका कन्नौज वाले क्षेत्र में थे और देवगुप्त जो मालवा वाले क्षेत्र था, यहाँ मैं अच्छी तरीके से बता देता हूँ कि आपका गृहवर्मा और आपका ये ये हो गया आपका कन्नौज वाला क्षेत्र, ठीक है, लिख देता हूँ कन्नौज वाला क्षेत्र, और ये वाला हो गया आपका मालवा जहां थे आपके देवगुप्त। इन लोग का जो है आपस में संबंध सही नहीं था। क्या नहीं था? आपस में संबंध सही नहीं था। अब आपस में इन लोग का संबंध नहीं था, सही नहीं था, तो देवगुप्त जो नीचे में है वो जो है हत्या कर देते हैं किसकी? आपका गृह वर्मा की, गृह वर्मा की हत्या कर देते हैं। लेकिन अभी मैंने थोड़ी देर पहले आप लोगों को बताया कि जो राजश्री है उसका विवाह गृहवर्मा के साथ हुआ। अब गृहवर्मा के साथ इनका विवाह हुआ और ये जो है आपका क्या हो गई, उस समय विधवा हो गई। ये जो है उस समय वर्तमान में वहां से भाग निकली, तो भाग निकली तो वर्तमान में उन लोगों को वहां लगा कि जो है रानी भी जो है राजश्री भी जो है नहीं है। लेकिन मैंने आप लोगों को इस स्टार्ट में बताया कि प्रभाकर वर्धन है, प्रभाकर वर्धन के दो बेटे, तीन बच्चे, पहले हो गए आपके राजवर्धन, दिखाई दे रहा है, दूसरा हो गया आपके हर्षवर्धन, और तीसरा मैंने बताया राजश्री।
ठीक है, तो ये जो राजवर्धन है, राजवर्धन गए और जाके यहाँ जो बैठे हुए राजा थे, और कौन बैठा था राजा यहाँ? मालवा के देवगुप्त, ये देवगुप्त की हत्या कर दी। क्लियर है? पहले क्या बताया मैंने कि आपका राजश्री का विवाह आपका किसके साथ हुआ? गिरिवर्मा के साथ हुआ। गिरिवर्मा की हत्या किसने कर दी? देवगुप्त। और देवगुप्त की हत्या की राजवर्धन ने। ठीक है, अब राजवर्धन जब हत्या कर लिया तो ये वाला क्षेत्र जो है एंड ऑफ the day किसके पास आ गया? राजवर्धन के पास। लेकिन इसी का ही दोस्त, देवगुप्त का ही दोस्त यहाँ जो था आपका शासन कर रहा था, शशांक नाम का। ये शशांक ने हत्या कर दी किसकी? राजवर्धन की। ठीक है, दिमाग में पहले सेट करना है सारी चीजें। क्या कर दी? राजवर्धन की हत्या कर दी। अब राजवर्धन का भाई कौन है? हर्षवर्धन। अब यहां से हर्षवर्धन गए और शशांक को निपटा दिए, मतलब शशांक की हत्या कर दी। ठीक है, तभी जो है हर्षवर्धन को पूरा कौन सा क्षेत्र मिल गया? आपका पूरा का पूरा कन्नौज, मालवा, बंगाल वाला क्षेत्र, और पहले थानेश्वर था ही। तो कहानी कुछ इस प्रकार से है छात्रों, इसको एक बार रिवाइंड करके अच्छी तरह से देखिएगा। एक प्रकार से जो है ये तो पूरा नीचे वाला क्षेत्र नहीं, जो है आपका दक्षिण भारत में नहीं गए थे वो, तो इतना क्षेत्र जो है दक्षिण भारत छोड़ के आपका कितना क्षेत्र हो गया, एक बार फिर से मिटाल के बना देता हूं मैं कि आपका कहानी याद रखना है उसे। पूरा का पूरा कन्नौज, थानेश्वर, बंगाल, ये क्षेत्र जो है पूरा किसका हो गया? हर्षवर्धन। और हर्षवर्धन का ये क्षेत्र हो जाने के कारण हर्षवर्धन क्या हुए? एक प्रतापी शासक के रूप में सामने आए। अब जो है हम डिटेलिंग देखते हैं आगे। आशा करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आप लोग को समझ में आई होगी, और अगर नहीं समझ पा रहे होंगे तो एक बार रिवाइंड करके जरूर देखिएगा, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। मैंने बताया हर, आपका हर्षवर्धन, राज, राजवर्धन और राजश्री जो कि किसके, प्रभाकर वर्धन के बच्चे थे, उनके बीच में ये संघर्ष हुआ और एंड ऑफ the day जो है आपका कन्नौज वाला क्षेत्र जो है किसका हो गया, हर्षवर्धन का। अब इसकी जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है, तो इसे याद रखना है कि इसकी जानकारी का स्रोत है पुष्यभूति वंश। ये देखो यहाँ पुष्यभूति वंश के रूप में भी अगर बताया जाए कि पुष्यभूति वर्धन ने इसकी स्थापना की थी, उसके पुत्र प्रभाकर वर्धन के तीन बच्चों ने इसे जो है विस्तारित किया अच्छी तरह से। तो यहाँ देखिए कि जानकारी के स्रोत बाणभट्ट के हर्षचरित में, बाणभट्ट जो है वो आपके हर्षवर्धन के दरबारी कवि रहे हैं और इनके हर्षचरित नाम की एक बुक में जो है हर्ष की प्रतापिता का, यानी हर्ष की आप, हर्ष के विजय का, हर्ष के प्रशासन का बहुत अच्छी तरह से उल्लेख है। और कल्हण के राज तरंगिणी में भी इसका उल्लेख मिलता है। ठीक है, कल्हण नाम के एक लेखक हैं, उनके बारे में, उसमें उनके राज तरंगिनी नाम की बुक है, उसमें इसकी जानकारी मिलती है। फिर उसके बाद है वेन सांग की सी युकी। तो वेन सांग की सी युकी में क्यों प्रसिद्ध है? वेन सांग जो है हर्षवर्धन के शासनकाल में ही जो है आपका कहाँ आए थे, भारत आए थे और नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त करने के लिए आए थे। किसकी? महायान शाखा की बौद्ध शिक्षा प्राप्त करने के लिए आए थे और इसी बीच जो है वहाँ के प्रोफेसर भी बन गए और जो है हर्ष के बहुत अच्छे सहयोगी और साथी भी बन गए। ठीक है, वैसे तो हर्ष जो है, हर्षवर्धन जो है रहे है थे तो जो है हिंदू धर्म के अच्छे तरीके से मतलब पालन करने वाले, लेकिन उनका झुकाव कहीं ना कहीं जो है आपका बौद्ध धर्म के प्रति रहा है। ओके, आशा करता हूँ इतनी सारी चीजें आप लोगों को समझ में आई होगी। देन आगे बढ़ते हैं कि रवि कृति की ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख में, रवि कृति की ऐहोल अभिकृ ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख जो है वो पुलकेशिन द्वितीय की व्याख्या करता है, जिसमें हर्षवर्धन जब दक्षिण भारत में आक्रमण करते हैं तो उस समय जो है आपका आप उसकी आप पुलकेशिन द्वितीय से वो हार जाते हैं और पुलकेशिन द्वितीय से हार जाते हैं तो उसकी व्याख्या जो है आपका ऐहोल ऐहोल प्रशस्ति ऐहोल अभिलेख से मिलती है, जो कि किसके द्वारा लिखी गई है, रवि कृति द्वारा। आइए इसको आसानी से एक बार और समझ लें। अगर छोटा सा मैं मैप बना दूं, यहाँ <clears throat> छोटा सा मैपिंग कर लेते हैं, ठीक है। आशा करता हूँ इतना दिखाई देगा आप लोगों को, ठीक है। बहुत पतला हो जाएगा भाई, कोई बात नहीं, नया पेज ले लेते हैं, क्यों इतना कंजूसी करें, फिर से नक्शा बना लेते हैं। दरअसल बात ऐसी है छात्रों कि कहानी को फिर से हमें धारावाहिक को फिर से एक बार रिवाइंड करके समझना है कि एक समय ऐसा आया जब हर्षवर्धन ने शशांक की हत्या की और शशांक की हत्या करने के बाद उसका कन्नौज हो गया, उसका हो गया बंगाल वाला क्षेत्र, और थानेश्वर तो पहले थे और आसपास के क्षेत्र को भी उसने अच्छी तरह से विजित कर लिया, है ना, अच्छी तरह से विजित कर लिया। अब बचा क्षेत्र कहाँ का, आपका दक्षिण भारत का। तो हमारे महाशय मतलब हमारे प्रतापी शासक हर्ष ने सोचा कि अब दक्षिण भारत में भी हमला करना चाहिए, और जब दक्षिण भारत में हमला करने के लिए गए तो यहाँ मिलेगा सबसे ऊपर में आपको सतपुड़ा के घने जंगल, बड़े अनमने जंगल, ठीक है। तो उस क्षेत्र में जब इन्होंने आक्रमण किया और नीचे में नर्मदा घाटी क्षेत्र दिखा, तो यहाँ से नर्मदा घाटी क्षेत्र से एक प्रशस्ति अभिलेख पाया जा मिलता है, ऐहोल अभिलेख, ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख, जो कि रवि कृति द्वारा लिखा गया है, जिसमें पुलकेशिन द्वितीय की व्याख्या है। और यहाँ जो है चालुक्य शासकों का उस समय शासन था, तो हर्ष ने जब आक्रमण किया था तो हर्ष जो है पराजित हो गया था किनसे, चालुक्य शासकों से। जिसके बाद इससे समझ में आ रहा होगा कि अब जो है चालुक्य, चेर, चोल, पांड्य, इन सब सारी चीजों के बारे में पढ़ना है। तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, लेकिन कहानी जो है बार बार रिवाइंड करके अच्छी तरह समझना है। तो इससे समझ में आता है कि आपका हर्ष ने जो है दक्षिण भारत में हमला करके विजय प्राप्त नहीं किया था। इससे पहले हमने समुद्रगुप्त के बारे में पढ़ा, उसने दक्षिण भारत का विजय किया था, विजय किया था। और अशोक का तो बात ही अलग है कि अशोक जहाँ जाते थे वहाँ उनका प्रशासन हो जाता था, जहाँ उनका क्षेत्र हो जाता था। तो याद रखना है कि हम जो पढ़ रहे थे इससे पहले कि रवि कृति के अभिलेख आपका ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख में पुलकेशिन द्वितीय की जानकारी है, जिसमें पता चलता है कि हर्षवर्धन जो हारे थे किससे, पुलकेशिन द्वितीय से। आर मंजूश्री कल्प से जानकारी मिलती है, इत सिंह की यात्रा विवरण से जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। तो उसके बाद जो है यहाँ देख सकते हैं आप कि गुप्त वंश के समाप्ति के साथ राजनीति एकता का पतन हो गया और अनेक छोटे छोटे वंशों की स्थापना हो गई। लेकिन इसे हम बेसिकली क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि हर्ष का शासनकाल जो है वो एक बहुत ही अच्छा शासनकाल था, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं, ये तो हमने पढ़ा। अब देखते हैं कि वेनसांग की यात्रा विवरण, मैंने बताया कि वेनसांग के यात्रा विवरण सी यू की से पता चलता है कि ये जो है कहाँ आए थे, हर्ष के दरबार में आए थे और हर्ष ने इन्हें हर तरीके का मौका दिया। वास्तविक संस्थापक अगर कहा जाए, अगर आपका वर्धन वंश का, तो वो प्रभाकर वर्धन थे। और प्रभाकर वर्धन, जैसे कि मैंने बताया कि वास्तविक संस्थापक प्रभा, प्रभा, प्रभाकर वर्धन थे। इन्होंने थानेश्वर राजधानी बनाई हरियाणा के अंबाला जिले में, ठीक है। और हर्षवर्धन ने कहाँ राजधानी ले गई आपका कन्नौज में, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। <coughs> एक व्यापारिक केंद्र से, सॉरी, <coughs> हर्षवर्धन ने परम भट्टारक की उपाधि धारण की, आपका महाराजाधिराज की, हुण दक्षिण केसरी सम्राट की उपाधि धारण की, हुणों को भी हर्षवर्धन ने पराजित किया था, ठीक है। तो इस प्रकार याद रखना है। हर्षवर्धन, अब हर्षवर्धन के बारे में पढ़ें तो जैसे कि मैंने बताया इसने अपनी राजधानी क्या की, कन्नौज की। शासनकाल 606 से छह सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व से, इसे भी प्रश्न पूछा जाता है। बाणभट्ट जो है इसके क्या थे, दरबारी कवि थे जिन्होंने हर्षचरित लिखा। वेनसांग इसके ये विदेशी यात्री आया था, या इसे क्या कहा जाता है, विदेशी यात्री आपका वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार और नीति का पंडित के नाम से जाना जाता है। ये दिखाई दे रहा है ना आप लोग को, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, रोक के पढ़ भी सकते हैं। और वेनसांग की रचना क्या है आपकी, सी यू की, ठीक है। अब <coughs> सॉरी, हर्षवर्धन स्वयं एक कवि था, याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा व्यक्ति था। दरअसल बात इस प्रकार से है कि राजश्री जो उसकी बहन, उनकी जो बहन थी, वो उनका प्रशासन था, एक प्रकार से कहा जाए कन्नौज तो उनका ही आधिपत्य, उन्हीं का ही अधिकार होना था, तो उन्हें प्रशासन में बैठाल के अपना सिर्फ जो है संचालन में भिड़े रहते थे। तो एक कवि थे, ठीक है। इनकी रचना देखिए, रत्नावली, नागानंद, प्रियदर्शिका, तीनों नाटक हैं। रत्नावली, नागानंद और प्रियदर्शिका किसकी रचना है, प्रश्न सीधा सीधा पूछा जाता है, तो क्या है आपका हर्षवर्धन की रचना, ठीक है। हर्षवर्धन बौद्धन, बौद्ध, बौद्ध धर्म के महायान शाखा का समर्थन करते थे। दरअसल एक बात बता दूं आप लोगों को, नालंदा विश्वविद्यालय में बौद्ध धर्म की महायान की शिक्षा दी, महायान शाखा की शिक्षा दी जाती थी। तो डेफिनेटली जो है आपका क्या हो जाएगा, हर्षवर्धन जो है महायान शाखा के समर्थक थे, ठीक है। और कौन शिक्षा देता था यहाँ, तो यहाँ पढ़ने के लिए आए थे वेनसांग, और पढ़ने के साथ साथ क्या करने लग गए, यहाँ पढ़ाने भी लग गए, ठीक है। तो आइए, हर्षवर्धन अंतिम हिंदू सम्राट था, ठीक है भाई। इन्होंने दो धर्म सभा आयोजित की थी। कन्नौज में जो एक सभा आयोजित की, आयोजित की थी जिसका नाम था, नाम तो नहीं था, कन्नौज में सभा आयोजित की थी जिसकी अध्यक्षता वेनसांग ने की थी। और वेनसांग ने जब अध्यक्षता की थी तो इसे ही जो है पांचवी बौद्ध संगीति का की संज्ञा दी गई है। इसी से जो है आपका कन्नौज के लोग नाराज हो गए कि ये जो है बौद्ध धर्म का जो है समर्थन कर रहे हैं, अनदर देन थिंग्स। तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि कन्नौज में दो जो आपका क्या बोलते हैं बौद्ध संगीति कराया, मतलब जो सम्मेलन कराया था उसी को ही पांचवी बौद्ध संगीति का आपका संज्ञा दे दिया। दूसरा कराया आपका प्रयाग में, ठीक है, मोक्ष परिषद नाम दे दिया गया इसका। हर्ष संवत चला है इन्हें, हर्ष की उपाधियां, ठीक है, ये इस प्रकार से हर्ष की उपाधि है। और आपका नर्मदा नदी तक, नर्मदा नदी तक था, लेकिन याद रखिएगा क्या बोल रहे हैं, हर्ष का साम्राज्य उत्तर के हिमालय से दक्षिण के नर्मदा नदी तक तक के था, लेकिन नर्मदा नदी पार करते साथ कौन हरा दिया था हर्षवर्धन को? पुलकेशिन द्वितीय, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है हर्षवर्धन को चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने नर्मदा घाटी में हराया था, जिसकी जानकारी ये अभिलेख बता दिया हूँ, ठीक है। त्रिपक्षीय संघर्ष, अब देखो क्या हुआ कि हर्षवर्धन, अब हर किसी का शासन तो चल ही नहीं सक, सक, चल सकता। हर्षवर्धन जो है उनका जैसे पतन का समय आने लग गया तो कन्नौज में सभी आसपास के राजाओं का प्रभुत्व जमने लगा। त्रिपक्षीय संघर्ष की चर्चा जो है इसके बाद वाले वीडियो में करेंगे, अभी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, लेकिन याद रखना है, इतना तो अभी याद रखना है। त्रिपक्षीय संघर्ष जो है किस वजह से हुआ? कन्नौज की वजह से। रेशम वस्त्र उद्योग के लिए बहुत ही फेमस वाला, फेमस क्षेत्र था और उसी के लिए जो है त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ। पाल वंश, गुर्जर प्रतिहार वंश, राष्ट्रकूट वंश, ये बेस बना रहे हैं हम लोग। इसके बाद इसी त्रिपक्षीय संघर्ष के बारे में चर्चा करने वाले हैं अगले जो हमारा मतलब वीडियो आएगा जिसमें, उसमें इसी के बारे में चर्चा करेंगे। और एंड ऑफ द डे जो है राष्ट्रकूट जो है वो विजय प्राप्त करता है, लेकिन यहाँ कॉम्प्लिकेशन <laughs> दिखाई देगा, शासन जो है गुर्जर प्रतिहारों ने किया था। तो ये जो है एक बार रिवाइज करके जरूर बैठिएगा और इसे एक बार कंप्लीट कर लेंगे तो सारी चीज़ें आसान हो जाएगी। लास्ट में एंशिएंट आते आते थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, एकदम सीक्वेंस वाइज में जिस जिस प्रकार से वीडियो आ रहा है वैसे ही पढ़ते जाना है भाई, है ना, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं लाना है दिमाग में। अगला है, यहाँ से हमारा होता है प्रश्न सत्र प्रारंभ। तो क्या दिखाई दे रहा है आपको? मौखिक लिखा है ये, लेकिन यहाँ होगा मौखरी। क्या होगा ये? यहाँ गलती हो गया, यहाँ मौखरी लिख लेना। मौखरी शासकों की राजधानी थी, तो मौखरी राजा शासक कौन बताया मैं? कन्नौज में कौन? आपका गृहवर्मन, गृहवर्मा, गृहवर्मा कौन? जो आपका राजश्री से जिसका विवाह हुआ था। राजश्री जैसे बोलता हूं तो वो नहीं होना है, ठीक है, पता चला कन्नौज होगा इसका आंसर, ठीक है। मौखरी शासकों की राजधानी थी कन्नौज, और कन्नौज जो है वो किसकी, कौन थे वहां शासक? आपका गृहवर्मा, है ना। तो कंफ्यूज नहीं होना है इस चीज में। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हर्ष के समय की सूचनाएं किसकी पुस्तकों में निहित है? बताओ भाई, हर्ष के समय की सूचनाएं किसकी पुस्तकों में, मैं बताया हूं, इसको लगा सकते हो आप आंसर। हरिसेन की, कल्हण की, कालिदास की, इनमें से कोई किसी के नहीं, ठीक है। तो प्रयाग प्रशस्ति बोलता समुद्रगुप्त हरिसेन आता, ठीक है। कालिदास में आप देवी चंद्रगुप्तम और अभिज्ञान शकुंतलम, ये सब बुक में, ये तो पूर्व पहले के थे कालिदास, ठीक है, कब के? गुप्त शासन काल, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के नवरत्नों में शामिल थे। अब यहाँ जो आता है आपका कल्हण, और कल्हण की पुस्तक का नाम था आपका राज तरंगनी, ठीक है, कल्हण की पुस्तक का नाम राज तरंगनी में जानकारी मिलती है कि आपका इस प्रकार से सूचनाएं हर्षवर्धन के बारे में है। देन उसके बाद है हर्षचरित नामक पुस्तक किसने लिखी? किसने लिखी है हर्षचरित नामक पुस्तक? बाणभट्ट। किसने लिखी है? बाणभट्ट। थोड़ा सा जो है फॉन्ट जो है ऊपर नीचे हो गया है, ठीक है, क्षमा चाहूंगा उसके लिए। आगे बढ़ते हैं। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थानांतरित की थी? कहाँ स्थानांतरित की थी भाई? थानेश्वर से। थानेश्वर से स्थानांतरित की थी कन्नौज, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं तो यहाँ है उत्तर प्रदेश में स्थित वह स्थल जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था। बताओ भाई, उत्तर प्रदेश का वह स्थल, तुरंत आंसर लगाओ। <clears throat> काशी, प्रयाग, अयोध्या या सारनाथ। तो प्रयाग में आपका यहाँ क्या स्थापित किया था? बौद्ध महासम्मेलन, जिसे पांचवी बौद्ध महासम्मेलन की संज्ञा दी गई, ठीक है। नर्मदा नदी पर सम्राट हर्ष ने दक्षिणवर्ती अग्रमन को रोका था। अरे बाप रे, इतना बड़ा नाम दिख के कंफ्यूजन आ गया होगा, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। कौन है भाई? पुलकेशिन द्वितीय। कहाँ गए पुलकेशिन द्वितीय? यही चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय, ठीक है। अगला बढ़े, निम्नलिखित शासकों में से किसने हर्षवर्धन को पराजित किया था? ओके, पुलकेशिन द्वितीय ने किया था, ठीक। आगे बढ़े, प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक आठ, चालुक्य शासक पुलकेशिन की हर्ष पर विजय का वर्ष कौन सा था? ओके, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, वर्ष से प्रश्न इस प्रकार से भी पूछे जा सकते हैं। तो 612 ईस्वी, 618 ईस्वी, 622 या छह सौ चौंतीस, सब आसपास के क्षेत्र है, याद रखना है। 618 ईस्वी में जो है आपका पुलकेशिन द्वितीय ने हर्ष को पराजित किया था। ओके, आगे बढ़े। अगला है, वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? अरे भाई, किसके शासनकाल में आया था? सम्राट हर्ष के शासनकाल में आया था, ठीक है। आगे बढ़े, कौशेय शब्द का प्रयोग किया गया था, याद रखिएगा कन्नौज वाला क्षेत्र था, रेशम उद्योग के लिए बहुत प्रसिद्ध और बहुत ही मतलब समृद्ध क्षेत्र था, इसीलिए जो है कैसे ये शब्द यूज, कौशेय शब्द यूज किया जाता था आपका किसके लिए? रेशम के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चीनी यात्री वेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? ठीक है, तो नालंदा विश्वविद्यालय में। प्रश्न ऐसा पूछ देता तो कि चीनी चीनी यात्री वेनसांग ने किस विद्यालय में अध्यापन किया था, तो भी प्रश्न का आंसर क्या होता? नालंदा ही होता। और कौन से शाखा का, तो क्या याद रखना है? महायान, ठीक है। दो प्रकार की शाखाओं में बैठा है ना बौद्ध धर्म, हीनयान महायान, ठीक है, पढ़ाया बौद्ध धर्म मैंने अच्छी तरह से। आज भी भारत में वेनसांग को याद करने का मुख्य कारण क्या है? देखो भाई क्या कारण है, हर्ष के प्रति सम्मान तो है, नालंदा में अध्ययन, बौद्ध धर्म में आस्था, <clears throat> सी यू की की रचना। आज भी भारत में अगर जानेंगे तो क्या बोलेंगे इसको? सी यू की की रचना के लिए आपका जाना जाता है। चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से करते थे? लो भाई, अभी तक के जो है अपने अपने क्षेत्रीय स्तर पे जो है मतलब चीनी यात्रियों का राज्य के रूप में जो है क्या बोला जाता था उन लोगों को, लेकिन अब देश को क्या बोलते थे ये समझिएगा। तो आपका फोकुओकी, ये तो फायान की पुस्तक का नाम है, सीयूकी ये तो वेनसांग की पुस्तक का नाम है, ठीक है। सिकिया पोनो के बारे में तो मैंने पढ़ा नहीं है। यिनतु, यिनतु कहते थे भारत को, क्या कहते थे याद रखिएगा, भारत को चीनी यात्री लोग क्या कहते थे, यिनतु, ठीक है, नया टाइप का नाम है ये यिनतु, ओके। ऐसा नहीं लग रहा है चाइनीज मोबाइल कोई सा, शायोमी इस टाइप का। चलो आगे बढ़ते हैं। नालंदा कहाँ पर स्थित है? नालंदा कहाँ है? बिहार में, ठीक। थोड़ा फॉन्ट ऊपर नीचे है, क्षमा चाहूंगा जी इसके लिए। गुप्तोत्तर युग में प्रमुख व्यापारिक केंद्र था, प्रमुख व्यापारिक केंद्र मैंने जैसे कि बताया कन्नौज था, ठीक है। अगला बढ़ते हैं आगे। ये रहा आपका पिछली कक्षाओं में पूछा गया प्रश्न का उत्तर। देवी चंद्रगुप्तम नाटक के लेखक कौन थे? तो याद रखिएगा विशाख दत्त थे देवी चंद्रगुप्तम के नाटक के लेखक। आज का प्रश्न नहीं दिया जा रहा है, अगली बार प्रश्न दिया जाएगा। थोड़ी उसमें टाइपिंग में कहीं ना कहीं मिस्टेक्स थी जिसकी वजह से उसे उचित नहीं समझा गया कि आप लोगों को दिया जाए। आशा करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आप लोग को समझ में आई होगी। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।